हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम कहानी के माध्यम से हिंदी पढ़ने का अभ्यास करेंगे। हिंदी पढ़ने के अभ्यास के लिए आपको स्वर्ण वर्ण और व्यंजन वर्ण दोनों आना चाहिए। तो चलिए कहानी को स्टार्ट करते हैं। कहानी का शीर्षक है प्राचीन ग्रीस की एक कहानी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर do subscribe. एक बार मिडास नाम का एक राजा था जिसने एक व्यंग्यकार के लिए एक अच्छा काम किया था और शराब के देवता डायोनिसस ने उसे एक वरदान मांगने के लिए अनुरोध किया। तब राजा मिडास ने वरदान मांगा कि वह जो कुछ भी छुएगा वह सोने में बदल जाएगा। हालांकि डायोनिसस ने उसे मना करने की कोशिश की, मिडास ने जोर देकर कहा कि इच्छा एक उत्कृष्ट थी और उसे यह वरदान मिल गई। मिदास उत्साह से सभी वस्तुओं को छूकर सोने में बदल देता। जल्द ही मिडास भूखा हो गया। उसने भोजन का एक टुकड़ा उठाया, लेकिन वह उसे खा नहीं सका क्योंकि वह उसके हाथ में सोना बन गया था और उसे एहसास हुआ कि मैं भूखा रहूँगा। मिडास ने विलाप किया, शायद यह इतनी अच्छी वरदान नहीं थी। मिदास की प्यारी बेटी उसकी निराशा को देखकर उसे आराम देने के लिए उसे गले लगाना चाहा और वह भी सोने में बदल गई।
सुनहरा स्पर्श कोई आशीर्वाद नहीं है। मिडास रोया। वह नदी के पास गया और रोने लगा। नदी में उतरते वह रो पड़ा। नदी की रेत सोने की तरह पीली हो गई। राजा मिदास ने नदी में अपना हाथ धोया और सुनहरे स्पर्श का अभिशाप बह गया। जब वह वापस अपने महल में गया तो फिर सब कुछ सामान्य था। Thanks for watching.